Hello friends, theory of computations की अब तक की वीडियो लेक्चर में आपने देखा कि डीएफए क्या होता है, एनएफए क्या होता है। और आपने एक चीज ऑब्जर्व किया होगा, चाहे मेरे पास एनएफए हो चाहे मेरे पास डीएफए हो, दोनों ही केसेस में हम एक स्टेट से दूसरे स्टेट में तब मूव करते थे, एक स्टेट से दूसरे स्टेट में हम तब ट्रांजिट करते थे जब हमें कोई इनपुट सिंबल मिले। दोस्तों अब इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं एप्सिलॉन एनएफए के बारे में। सो बेसिकली एप्सिलॉन एनएफए में हम एक स्टेट से दूसरे स्टेट में बिना किसी इनपुट सिंबल के मूव कर सकते हैं। और दोस्तों इस तरह के ट्रांजिशन को हम एप्सिलॉन ट्रांजिशन कहते हैं। मतलब अगर मैं एक स्टेट से दूसरे स्टेट में बिना किसी इनपुट अल्फाबेट के मूव कर सकूं तो ऐसा ट्रांजिशन एप्सिलॉन ट्रांजिशन कहलाएगा। दोस्तों आपको पता होगा कि एप्सिलॉन मतलब एम्प्टी स्ट्रिंग यानी कुछ भी नहीं, राइट। तो यहाँ पर एप्सिलॉन ट्रांजिशन का मतलब है कि बिना किसी इनपुट सिंबल को देखे आप मूवमेंट कर सकते हो। अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आएगा कि ऐसा, ऐसे मूवमेंट की या ऐसे ट्रांजिशन की जरूरत क्यों पड़ी। तो आप देखोगे दोस्तों बहुत सारे ऐसे सिनेरियो आपको देखने को मिलेंगे जहां, जिसे अभी मैं example के जरिए आपको यहाँ पर बताऊंगा। आगे दोस्तों हम रेगुलर एक्सप्रेशन नाम की चीज पढ़ेंगे। तो जब भी हमारे पास रेगुलर एक्सप्रेशन होता है और उसके लिए मुझे अगर ऑटोमेटा बनानी हो तो आप देखेंगे उसके लिए एप्सिलॉन एनएफए बनाना ज्यादा आसान होता है एज कंपेयर टू डीएफए बनाना। ये चीज आपको शायद अभी नहीं समझे, लेकिन इस चीज को आप अप्रिशिएट करोगे जब हम लोग रेगुलर एक्सप्रेशन पढ़ेंगे। फिलहाल दोस्तों अब तक आपने डिटर्मिनिस्टिक ऑटोमेटा बनाना सीखा, राइट, और एनएफए भी बनाना सीखा। तो उन्हीं के example के जरिए मैं कुछ यहाँ पर सिनेरियो दिखाना चाहूंगा और आपको बताऊंगा कि कैसे कुछ सिनेरियो में हम एप्सिलॉन एनएफए के जरिए जो लैंग्वेज है उसे इजीली, उसके लिए इजीली फाइनाइट ऑटोमेटा डिजाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिए डीएफए भी फाइनाइट ऑटोमेटा है, एनएफए भी फाइनाइट ऑटोमेटा है, एप्सिलॉन एनएफए भी फाइनाइट ऑटोमेटा है और तीनों की पावर सेम है। मतलब ऐसा कुछ नहीं है कि एक पर्टिकुलर लैंग्वेज के लिए एप्सिलॉन एनएफए बनाया जा सकता है लेकिन डीएफए नहीं बनाया जा सकता। तो दोस्तों अगर मेरे पास कोई लैंग्वेज रेगुलर है तो उसके लिए हम डीएफए भी बना सकते हैं, एनएफए भी बना सकते हैं, एप्सिलॉन एनएफए बना सकते हैं। तीनों की एक्सप्रेसिव जो पावर है वो सेम है, ओके। तो और जैसा कि हमने अभी तक प्रीवियस वीडियो में भी डिस्कस किया, आपको बताया कि किसी भी एनएफए को हम डीएफए में कन्वर्ट कर सकते हैं। उसी तरह मैं आगे आपको बताऊंगा कि किसी भी एप्सिलॉन एनएफए को हम एनएफए में एंड डीएफए में कन्वर्ट कर सकते हैं। मतलब ये DFA, NFA and epsilon NFA ये सारे आपस में इंटर कन्वर्टेबल है, कोई एक दूसरे से ज्यादा या कम पावरफुल नहीं है, ठीक है। हाँ, बस कॉम्प्लेक्सिटी वाइज कम ज्यादा हो सकती है, लेकिन पावरफुल, पावरफुल का मतलब दोस्तों क्या ऐसा कोई लैंग्वेज है जो डीएफए यहाँ पर एक्सेप्ट कर सकता है, मतलब जिसके लिए डीएफए एग्जिस्ट करता है लेकिन एनएफए एग्जिस्ट नहीं करता, तो शायद आपको ऐसा कोई भी लैंग्वेज नहीं मिले, ठीक है। शायद मतलब क्या मिलेगा ही नहीं, ठीक। तो मतलब जो डीएफए के लिए, जो लैंग्वेजेस के लिए आप डीएफए बना सकते हो उन लैंग्वेजेस के लिए एनएफए भी बना सकते हो, उन लैंग्वेजेस के लिए एप्सिलॉन एनएफए भी बना सकते हो। तो आइए दोस्तों मैं example के जरिए आपको बताता हूँ कि एप्सिलॉन एनएफए किन सिनेरियो में बेहतरीन होता है। तो इस लैंग्वेज को देखिएगा जो मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ, जिसके अंदर हमें यहाँ पर L is equal to दिया गया है ए रेस टू एन और बी रेस टू एन। दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे बेसिकली मेरे पास दो तरह की लैंग्वेजेस का यहाँ पर और यानी यूनियन किया गया है। एक लैंग्वेज है ए रेस टू एन, दूसरा है बी रेस टू एन, दोनों को मिलाकर एक नया लैंग्वेज एल बनाया गया है। जब भी दोस्तों इस तरह का कॉम्बिनेशन हो कि दो अलग अलग लैंग्वेज को मिलाकर एक नया लैंग्वेज बनाया गया हो, उस केस में हम एप्सिलॉन एनएफए आसानी से बना सकते हैं। कैसे? आप इंडिविजुअली दोनों के लिए यहाँ पर फाइनाइट ऑटोमेटा बनाइए। तो दोस्तों यहाँ पर जो ए रेस टू एन है ना, उसके लिए मैं फाइनाइट ऑटोमेटा बनाता हूँ। तो देखिएगा तो ए रेस टू एन का फाइनाइट ऑटोमेटा कैसा होगा? यहाँ पर मैं एनएफए बनाता हूँ, ठीक है। तो ए रेस टू एन के लिए दोस्तों एनएफए कुछ इस तरह होगा कि जो स्टार्ट स्टेट है यहाँ पर वही फाइनल स्टेट होगा, क्योंकि एन के लिए जीरो भी हो सकती है, राइट। और कितने भी ए मिले हम यहीं पर रहेंगे, ठीक है। बी मिला तो हम डेड स्टेट में जाएंगे, लेकिन मैं डेड स्टेट नहीं दिखा रहा हूँ बिकॉज मैं एनएफए ड्रॉ कर रहा हूँ। उसी तरह दोस्तों अगर हम लोग बात करें बी रेस टू एन की, तो उसके लिए भी सेम टू सेम बनेगा, बस यहाँ पर लूप किसके लिए हो जाएगा, बी के लिए। तो लेट ये जो स्टेट है इसे मैं कह देता हूँ एस वन, और कितने भी बी मिले हम यहीं पर रहेंगे। दोस्तों ये ए रेस टू एन के लिए एनएफए है और ये बी रेस टू एन के लिए एनएफए है, ओके। अब हमें दोनों का और करके एक नया लैंग्वेज बनाना है एल। तो दोस्तों जब भी ऐसा हो, देखिए अब मेरा लैंग्वेज या तो ये भी हो सकता है या तो ये भी हो सकता है, दोनों में से कोई भी हो सकता है, राइट। तो इस केस में हम लोग देखो ऐसा कुछ कर सकते हैं कि मैं एक नया स्टार्ट स्टेट बनाऊंगा कुछ इस तरह, जिसे मैं कह देता हूं एस, ओके। सो यहाँ पर जो मैंने दिखाया है इसका नाम मैं एस दे देता हूँ, ये एक नया स्टार्ट स्टेट है। और दोस्तों इस एस से ये जो हमारे पास है एनएफए, यहाँ पर मैं एप्सिलॉन म्यू मतलब कुछ बिना कुछ सिंबल देखे मूव कर सकता हूँ। और इस एच से मैं इस एस वन की तरफ, ये स्टार्ट स्टेट से एस वन की तरफ भी बिना किसी सिंबल को देखे मूव कर सकता हूँ। अब ये पूरी की पूरी जो हमारे पास ऑटोमेटा है इसे हम एप्सिलॉन एनएफए कहेंगे क्योंकि इसके अंदर एप्सिलॉन ट्रांजिशन है। और दोस्तों ये इस लैंग्वेज को एक्सेप्ट करेगा। अब बोलेंगे सर कैसे, जरा देखते हैं, कोई भी हम example लेकर देखते हैं। फॉर example अगर मेरे पास है स्ट्रिंग ए क्यूब, ठीक है, स्ट्रिंग अगर ए क्यूब है तो दोस्तों हम सबसे पहले स्टार्ट स्टेट पर आएंगे। अब बिना किसी सिंबल को देखे हम यहाँ पर भी जा सकते हैं और यहाँ पर भी जा सकते हैं। सपोज अगर मैं यहाँ पर चला गया तो वो स्ट्रिंग एक्सेप्ट नहीं होगी, राइट, क्योंकि यहाँ पर बी मिलने पर ही हम यहाँ पर हैं। अगर ए मिल गया तो डेड स्टेट है, जो मैंने दिखाया नहीं है क्योंकि एनएफए में हम दिखाते नहीं डेड स्टेट जनरली। अगर दोस्तों मैं यहाँ पर जाता हूँ तो अगर ए क्यूब है तो एक ए, दो ए, तीन है, लूप है ना, तो हम फाइनल स्टेट में ही रहेंगे और इस तरह हमारा ए क्यूब एक्सेप्ट कर लिया जाएगा। आपको याद होगा कंसेप्ट एनएफए का। दोस्तों एनएफए हम उसे कहते हैं जहां पर मेरी स्ट्रिंग किसी एक ट्रायल में एक्सेप्ट कर ली जाए। तो ऑब्वियसली अगर मैं यहां चला गया तो ए क्यूब एक्सेप्ट नहीं होगा, लेकिन यहां गया तो एक्सेप्ट होगा ना। तो एक ऐसा पाथ एग्जिस्ट कर रहा है या एक ऐसा सीक्वेंस एग्जिस्ट कर रहा है जिसके थ्रू हमारा जो ए क्यूब है वो एक्सेप्ट कर लिया जाएगा। तो यहाँ पर ये जो मशीन है वो ए क्यूब को एक्सेप्ट कर रही है, राइट। इन जनरल अगर मेरे पास कोई भी ए रेस टू एन है तो ये पाथ फॉलो करके उसे एक्सेप्ट किया जा सकता है। वैसे दोस्तों अगर मेरे पास बी रेस टू एन है तो ये पाथ फॉलो करके बी रेस टू एन को एक्सेप्ट किया जा सकता है। तो जरा यहाँ पर समझने की आप कोशिश कीजिएगा कि अगर मेरे पास दो अलग अलग डीएफए हो और या एनएफए हो और उसे मुझे कंबाइन करना हो तो दोस्तों हम एप्सिलॉन ट्रांजिशन के जरिए वो दोनों को कंबाइन कर सकते हैं। और अब ये जो नया हमें मिल रहा है डीएफ एनएफए मिल रहा है, ये दोस्तों उन दोनों लैंग्वेज के यूनियन को रिप्रेजेंट कर रहा है। एक और example के जरिए समझाता हूं तो शायद आपको बेहतरीन समझ जाए। दोस्तों इस सेकंड लैंग्वेज को देखिएगा जहां पर हमारे पास है L is equal to even number of zeros और इवन नंबर ऑफ वंस, ठीक है। तो यहाँ पर अगर अगेन आप देखोगे कि यार और आया बीच में, मतलब दो अलग अलग लैंग्वेज का यूनियन किया गया है, तो आप ये दोनों के लिए अलग अलग एनएफए ड्रॉ कीजिए या डीएफए ड्रॉ कीजिए। तो यहाँ पर मैं इनके लिए इवन नंबर ऑफ जीरोस के लिए अलग से ड्रॉ करता हूँ। तो देखो इवन नंबर ऑफ जीरोस का कैसे दिखेगा यहाँ पर, अगर मैं ड्रॉ करूँ ऑटोमेटा तो इवन नंबर चाहिए right even number of zero चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पे जो स्टार्ट स्टेट है यही फाइनल स्टेट होगा, राइट? क्योंकि इवन नंबर में अगर जीरो जीरो टाइम्स आया तो भी वो इवन होगा, राइट? अगर मुझे जीरो मिलता है तो मैं यहाँ पर जाऊँगा, ठीक है। और जो अगर मुझे फिर से जीरो मिला, ये इसे मैं एस वन कहता हूँ, एस वन पे अगर मुझे फिर से जीरो मिला तो मैं वापस से एस नॉट पे आ जाऊँगा, ठीक है। और जो मैं अगर एस एस नॉट पे हूँ और मुझे सपोज ए मिलता है तो मैं यहीं पे रहूँ, सॉरी वन मिलता है तो मैं यहीं पे रहूँगा वन मिलने पर। और अगर जो जो मैं एस वन पे हूँ और मुझे वन मिलता है तो मैं यहीं पे रहूँगा, ठीक है। मैंने डी एफ ए ड्रॉ कर लिया। अब वैसे ही मैं सेम यहाँ पर इवन नंबर ऑफ वन का ड्रॉ करता हूँ, तो यहाँ पर मैं एक नया स्टेट बनाता हूँ क्यू नॉट, और अगर कितने भी जीरो मिले मैं यहीं पे रहूँगा क्योंकि मुझे वन से मतलब है, वन इवन होना चाहिए। और अगर वन मिला तो मैं यहाँ चले जाऊँगा जिसे मैं क्यू वन कहता हूँ, और क्यू वन पे जो अगर मुझे वन मिला तो मैं वापस यहाँ चले आऊँगा, ठीक है। और जो यहाँ पर मुझे जीरो मिला तो मैं यहीं पे रहूँगा। तो दोस्तों ये जो है एस नॉट जो है यहाँ पर ये बता रहा है इवन नंबर ऑफ जीरोस को रिप्रेजेंट कर रहा है फाइनल स्टेट, क्यू नॉट जो है इवन नंबर ऑफ वन को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो दोस्तों ये दो अलग अलग डीएफ है, ये दोनों अलग अलग लैंग्वेज के लिए। अब मुझे अगर ऐसा लैंग्वेज बनाना है जो ये दोनों का क्या होगा, कॉम्बिनेशन होगा, मतलब ये भी हो सकता है मेरा लैंग्वेज या ये भी हो सकता है। तो सिंपली आपको क्या करना है, आपको एक नया दोस्तों स्टेट बनाने का है जिसका नाम आप कुछ भी दे दो, एस दे दो, और फिर एस से यहाँ से एप्सिलॉन ट्रांजिशन पे ये वाला दिखा दो और दूसरा एप्सिलॉन ट्रांजिशन पे ये दिखा दो। अब समझने की कोशिश कीजिएगा, मतलब आपका जो ऑटोमेटा है कैसे काम करेगा, बिना किसी इनपुट स्ट्रिंग को देखे यहाँ जाकर ट्राई करेगा कि आपकी स्ट्रिंग इस वाले सिनेरियो से एक्सेप्ट की जा सकती है, मतलब ये वाला जो डीएफ है इसे क्या एक्सेप्ट किया जा सकता है। अगर वहां पे नहीं हुआ तो दूसरा ट्रायल देखो, यहाँ पर बिना कुछ इनपुट देखे यहाँ जाकर हम चेक करेंगे कि यहाँ पर एक्सेप्ट हो सकता है कि नहीं। तो दोनों में से कहीं एक पर हो ही जाएगा अगर वो इस लैंग्वेज में बिलोंग करता है तो। तो इस तरह दोस्तों जब भी हमें दो लैंग्वेजेस को कंबाइन करना हो, यूनियन करना हो, इवन इंटरसेक्शन भी, कॉन्कैटिनेशन भी, ठीक है, तो वहां पर आप देखेंगे एप्सिलॉन बेहतरीन काम करता है। और आगे मैं आपको बताऊंगा कि कैसे हम रेगुलर जो एक्सप्रेशन है उसे आसानी से दोस्तों epsilon NFA के जरिए हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं, जहां पर डीएफए थोड़ा सा मुश्किल होता है। और आगे मैं कई सारे क्लोजर प्रॉपर्टीज आपको बताऊंगा रेगुलर लैंग्वेजेस की, जिसके प्रूफ को हम आसानी से epsilon NFA के जरिए कर सकते हैं। यही सेम लॉजिक जो मैंने बताया कि कंबाइन करने वाला जो लॉजिक है दोस्तों वहां काम आता है। तो फिलहाल आपको ये समझ गया कि epsilon NFA कहा क्या किसे जाता है, ऐसा एनएफए जिसके अंदर आपको एप्सिलॉन ट्रांजिशन दिखे। और एप्सिलॉन ट्रांजिशन का मतलब क्या होता है, बिना किसी इनपुट को देखे हम एक स्टेट से दूसरे स्टेट पे जा सकते हैं। तो दोस्तों ये रहा epsilon NFA का इंट्रोडक्शन। आइए, जब मैंने आपको ये बताया कि भाई epsilon NFA हो चाहे डीएफए हो चाहे हमारे पास एनएफए हो, सारे की सारी की पावर मतलब सब तीनों की पावर सेम है, तो हमें ये प्रूव करके दिखाना होगा कि हम किसी भी epsilon NFA को एनएफए में और डीएफए में कन्वर्ट कर सकते हैं, राइट। मतलब हर एक epsilon NFA के लिए एनएफए भी एग्जिस्ट करेगा और डीएफए भी एग्जिस्ट करेगा। तो नेक्स्ट वीडियोस में दोस्तों हम इसके ऊपर डिस्कशन करेंगे, जिसके पहले हम एप्सिलॉन क्लोजर के बारे में पढ़ेंगे, क्योंकि उसी का यूज करके हम ये कन्वर्जन देखने वाले हैं। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, बहुत बहुत धन्यवाद।